नमस्कार, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। जैसे आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं दोस्तों, आज के इस वीडियो में 5 महत्वपूर्ण जानकारियों को लेके आया हूं। तो चलिए आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह मेरा आप सबसे आग्रह है दोस्तों, अगर SainikPathshala चैनल में आप पहली बार विजिट कर रहे हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, आपसे जुड़ी हुई भरोसेमंद जानकारियों को पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली जानकारी, जैसे आप देख पा रहे हैं, Pre 2006 पेंशनर का केस रिकॉर्ड ने किया प्रोसेस, PAOR ने रिजेक्ट कर दिया। अब केस आर्मी हेडक्वार्टर के पास, ACP का मामला। जी हां दोस्तों, ACP का मामला पहली बार ऐसे सामने आया है कि 2006 से पुराने पेंशनर ने ACP लेने के लिए अपना केस प्रोसेस किया, अपना ग्रीवेंस डाला जब सीपी ग्राम्स में, तो वो रिकॉर्ड ऑफिस के पास गया और रिकॉर्ड ने उनका केस प्रोसेस कर दिया, लेकिन PAOR ने उनका केस वापस कर दिया कि ये टाइम बार्ड है, यानी कि ज्यादा पुराना केस है। तो अब उस पुराने केस को आर्मी हेडक्वार्टर से सैंक्शन लेने के लिए रिकॉर्ड ऑफिस ने दोबारा से आर्मी हेडक्वार्टर भेज दिया है। चलिए मैं आपको रिकॉर्ड ऑफिस का लेटर दिखाता हूं। अब दोस्तों EME record का ये लेटर जो आप देख पा रहे हैं 4 जनवरी 2024 का लेटर है, पेंशनर को एड्रेस किया गया है और ये लेटर जुड़ा हुआ है grant oblique revision of pension as per the scheme of ACP, यानी कि ACP scheme के जरिए पेंशन में रिवीजन करने से संबंधित ये लेटर है। अब दोस्तों सीपी ग्राम्स के जो ग्रीवेंस का हवाला देकर यहाँ कहा गया है कि पार्ट 2 ऑर्डर पब्लिश कर दिया गया। पेंशनर का जो ACP Pre 2006 से पेंशनर थे उनका ACP के जरिए पेंशन रिवीजन के लिए पार्ट 2 ऑर्डर पब्लिश कर दिया गया 2023 में और उस केस को PAOR भेजा गया। PAOR ने उसको ऑब्जर्वेशन लगा के वापस कर दिया। ऑब्जर्वेशन क्या लगाया है? टाइम बार्ड है, केस टाइम बार्ड है, यानी कि पुराना केस है। अब इस केस को रिकॉर्ड ऑफिस ने दोबारा आर्मी हेडक्वार्टर भेज दिया। देखिए ahq of MOD को भेजा गया है। अब जैसे ही ahq of MOD से टाइम बार्ड सैंक्शन आ जाएगा उसके बाद दोबारा से ये पार्ट ऑर्डर होगा और पेंशनर को ACP का फायदा मिलेगा। इस लेटर में ये सारी बातें क्लियर की गई है दोस्तों। तो आप सबने देखा दोस्तों, Pre 2006 के पेंशनर्स के ACP के केस अभी प्रोसेस हो रहे हैं। आप भी एलिजिबल हैं तो आप भी अपने रिकॉर्ड ऑफिस से संपर्क जरूर करें। चलिए अगली जानकारी की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। OROP के किस्त पेंशनर को परेशान कर रहा SPARSH, NPC के बाद भी arrear नहीं। जी हां दोस्तों, जिन भी पेंशनर्स का माइग्रेशन पहला, दूसरा या तीसरा किस्त लेने के बाद SPARSH में हुआ है, उनका अगला किस्त SPARSH की तरफ से NPC के बगैर जारी नहीं किया गया। किसी किसी का जारी हो गया, लेकिन बहुत सारे पेंशनर्स का आज भी OROP के किस्त बचे हुए हैं। अब ऐसे ही पेंशनर्स दूसरा तीसरा किस्त जिनको मिलना है, NPC जारी होने के बावजूद भी अभी तक SPARSH ने पेमेंट नहीं किया, यानी कि SPARSH की तरफ से कहीं ना कहीं पेंशनर्स को परेशान करने वाली बात हो रही है। अब मैं आपको पेंशनर्स के लिए जो बैंक ने जारी किया NPC है उसको दिखाता हूं। अब दोस्तों ये SBI द्वारा जारी किया गया लेटर यानी कि नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट है 5 दिसंबर 2023 का। ये नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट SPARSH को लिखा गया है और ये संबंधित है OROP के arrear से। ये देखिए सेकंड, थर्ड, फोर्थ इंस्टॉलमेंट से जुड़ा हुआ ये जो है लेटर है, ये NPC है। कहीं ना कहीं यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है, we have to inform that above name pensioner was getting pension from CPPC Patna till July 2023. Now pension has been migrated to SPARSH on 28 August 2023 and pension from August 2023 and onwards is being paid through SPARSH. We had paid first installment of OROP to arrears of rupees 16,202 on 2 May 2023 from CPPC Patna and clarify that second, third and fourth installment each of rupees 16,202 has not been paid by us and may please be arranged for payment at your end। यानी कि यहाँ क्लियर लिखा हुआ है कि हमने पहला इंस्टॉलमेंट उनको जो है सीपीपीसी पटना की तरफ से भुगतान कर दिया, सेकंड, थर्ड, फोर्थ इंस्टॉलमेंट उनको अभी तक नहीं मिला है, हमने भुगतान नहीं किया है। 16,202 के हर एक इंस्टॉलमेंट बनते हैं, तो उन इंस्टॉलमेंट्स को आप भुगतान करें, ऐसा यहाँ पर लिखा हुआ है। नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट बाकायदा बैंक द्वारा जारी किया गया है, लेकिन बावजूद इसके जो है SPARSH द्वारा अभी इन पेंशनर्स को OROP के arrear का दूसरा, तीसरा, चौथा किस्त का भुगतान नहीं किया गया है। तो आप सबने देखा दोस्तों, npc जारी हो चुका है दूसरा, तीसरा, चौथा किस्त के लिए और साथ ही साथ बकायदा अमाउंट भी दिया गया वहां, लेकिन बावजूद उसके SPARSH ने अभी तक उन पेंशनर को अभी तक जो है उनके किस्त भुगतान नहीं किए, जो कि हमारी अपील है SPARSH की ओर, क्योंकि अगर किसी पेंशनर को सीपीपीसी से उनका किस्त नहीं मिला या SPARSH से अभी तक नहीं मिला तो उनको जल्द से जल्द उनका किस्त का भुगतान कर दिया जाना चाहिए। चलिए अगली जानकारी की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आपको नहीं दिया गया FMA 1000 हर महीना, रिकॉर्ड ऑफिस ने कबूला, अब SPARSH में होगा FMA का भुगतान। जी हां दोस्तों, आप भी जागेंगे तभी आपको पता चलेगा, क्योंकि पेंशनर्स को या तो ECHS या तो फिर FMA fix medical allowance, दोनों में से एक ऑथराइज है। आपको अगर हर महीने 1000 रुपए पेंशन में नहीं मिल रहा है तो आप या तो ECHS के लाभार्थी होने चाहिए, लेकिन अगर आप ECHS भी नहीं ले रहे और FMA भी नहीं ले रहे तो आप कहीं ना कहीं सो रहे हैं। आपको या तो ECHS का फैसिलिटी लेना चाहिए या तो फिर अगर आपको FMA लागू है, FMA के लिए कुछ कंडीशंस है, अगर वो फुलफिल आप करते हैं तो आपको अगर लागू है तो आपको FMA के लिए अप्लाई करना चाहिए। अब जो पेंशनर जाग रहे हैं उनके साथ कार्रवाई हो रही है। अब रिकॉर्ड ऑफिस भी मान रहे हैं कि आपको FMA नहीं दिया गया, अब हम SPARSH के जरिए आपका FMA process कर रहे हैं। चलिए लेटर दिखाता हूं दोस्तों। ये रिकॉर्ड ऑफिस ने पेंशनर को ये लेटर भेजा है, 8 जनवरी 2024 का लेटर है। और पेंशनर ने जब गुहार लगाया, सीपी ग्राम से ग्रीवेंस डाला कि मुझे फिक्स मेडिकल अलाउंस नहीं मिल रहा है, तो पेंशनर को यह बताया जाता है कि it is found that you are not getting medical allowance and your case is being submitted to pcda through SPARSH shortly। यानी कि हाँ, हमने चेक किया है, आपको जो है मेडिकल अलाउंस नहीं मिल रहा है, तो आपका केस हम जो है SPARSH को भेज देंगे मेडिकल अलाउंस ग्रांट करने के लिए। तो कहीं ना कहीं रिकॉर्ड की तरफ से कार्रवाई तो किया जा रहा है, लेकिन तब किया जा रहा है जब पेंशनर जाग रहे हैं। उससे ऊपर अगर आपको भी लागू है, आप नहीं जागेंगे, आप कार्रवाई नहीं करेंगे तो कुछ कार्रवाई नहीं होगा। इसलिए आपको चेक करना जरूरी है कि आपको लागू क्या है। तो आप सबने देखा दोस्तों कि जो पेंशनर जागेंगे उनका कार्रवाई होगा और उनको FMA अगर लागू है तो वो भी जरूर मिलेगा। चलिए अगली जानकारी की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। PAOR का गोल मोल जवाब, पेंशनर को रिकॉर्ड ऑफिस ने कहा बढ़ाना पड़ेगा basic. जी हां दोस्तों, जब अपना basic पे basic pension बढ़ाने के लिए PAOR को गुजारिश किया गया पेंशनर की तरफ से, तो PAOR ने जो पेंशनर है उनको जवाब दे दिया कि आपका basic पे में कोई बढ़ोतरी नहीं होगी। जिनके साथ आपने कंपेयर करके भेजा था, जिन जूनियर के साथ आपने कंपेयर करके भेजा था कि उनका ज्यादा है मेरा कम है, आप दोनों का बराबर है, ऐसा जवाब PAOR ने दे दिया। लेकिन उसी लेटर के ऊपर, उसी बात, उसी मैटर के ऊपर रिकॉर्ड ऑफिस ने हस्तक्षेप किया और रिकॉर्ड ऑफिस ने PAOR को बताया कि नहीं, आप गलत बोल रहे हैं, पेंशनर ने जो गुजारिश की है बिल्कुल सही की है, उनको कम पेमेंट मिल रहा है और उनको कम पेमेंट के हिसाब से पेंशन भी कम मिल रहा है, तो आपको जो है इस केस के ऊपर स्क्रूटिनी करना पड़ेगा, इस केस को छानबीन करके जो भी बढ़ोतरी है उसको लागू करना पड़ेगा। तो चलिए मैं आपको PAOR का भी, रिकॉर्ड ऑफिस का भी लेटर दिखाता हूं।
अब दोस्तों ये PAOR Sikh life Fatehgarh की तरफ से पेंशनर को जारी किया गया एक लेटर है। अब इस लेटर में जब पेंशनर ने बोला कि मेरा basic पे आपने कम फिक्स कर दिया, मेरे जूनियर से भी कम में फिक्स करके मुझे पेंशन दे दिया, तो PAOR की तरफ से क्या जवाब मिला है ये देखिए, ये 2 नंबर लखवीर सिंह जी का केस है ये। अब यहां पर क्या दिया है, both individuals draw same basic pay on the date of SOS, यानी कि रिटायरमेंट के टाइम पर उनको बराबर दोनों को जो है 39,200 रुपए ही basic पे मिल रहा था, पे लेवल 5 यानी कि हवलदार के हिसाब से। ये यहां पर जवाब दिया गया। अब इस जवाब के बाद दोस्तों जब रिकॉर्ड ऑफिस को दोबारा से गुहार लगाया जाता है, ये देखिए बाकायदा PAOR का लेटर है। अब रिकॉर्ड ऑफिस ने क्या कहा आगे ये देखिए। अब देखिए दोस्तों, रिकॉर्ड ऑफिस द्वारा पेंशनर को जानकारी दी गई है कि उनका केस जो है प्रोसेस कर दिया हमने PAOR को। अब नीचे जो PAOR को जो केस प्रोसेस किया गया ये देखिए, गेटिंग लेस basic पे करके जो लिखा हुआ है, ये देखिए पूरा लेटर है, जिसमें ये देखिए जो PAOR का लेटर था 18 जुलाई का, उस लेटर का भी यहाँ पर रेफरेंस दिया गया है। ये देखिए, अब इस लेटर का रेफरेंस देकर के यहाँ क्या लिखा गया है कि यहाँ पर on scrutiny of FSA in respect of above named individuals it has been observed that basic pay in respect of individuals are different. यानी कि PAOR बोल रहा है कि आपका basic पे बराबर है, जिनके साथ आपने, जिन जूनियर के साथ ये लखवीर सिंह जी का केस है और इनके साथ उन्होंने जो है अपना कंपेयर करके भेजा था, तो POR ने बोला कि दोनों को बराबर मिल रहा है। लेकिन रिकॉर्ड ऑफिस ने जब छानबीन की तो रिकॉर्ड ऑफिस ने पाया कि दोनों का डिफरेंट है, यानी कि जो जूनियर है उनको ज्यादा मिल रहा है, सीनियर को कम मिल रहा है। तो इस केस को दोबारा से रिकॉर्ड ऑफिस ने PAOR को भेज दिया है।
तो आप सबने देखा दोस्तों कि अगर आप जागेंगे, अगर आप अपनी तरफ से कार्रवाई करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप किसी से कम तो नहीं ले रहे, आपका किसी जूनियर से कम तो नहीं आ रहा है, तभी जाकर आप कार्रवाई कर पाएंगे और आपका भी basic पे या basic pension में बढ़ोतरी संभव हो सकता है। तो आप अपना पेंशन को चेक जरूर कीजिएगा। चलिए अगली जानकारी की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। MACP को लेकर कोर्ट ने फिर से कर दिया साफ, अपने 2024 के आदेश पर देना होगा पेंशनर को MACP। जी हां दोस्तों, कई सारे पेंशनर्स जो हैं जिनको MACP लागू है, लेकिन बावजूद उसके उनको MACP नहीं मिल रहा है, क्योंकि उनको पता ही नहीं रहता कि MACP उनको लागू है कि नहीं लागू है। इसलिए आपको सबसे पहले तो पता होना जरूरी है दोस्तों कि कैसे में आपको MACP लागू है। तो ऐसे में आप सबको माननीय कोर्ट द्वारा दिया गया जनवरी 2024 का एक आदेश दिखाता हूं, जो MACP से जुड़ा हुआ आदेश है और बड़ा आदेश है दोस्तों, क्योंकि कई सारे पेंशनर्स उसी वजह की वजह से MACP नहीं ले पाते, जिस वजह को लेकर के माननीय कोर्ट ने साफ कर दिया कि MACP तो देना पड़ेगा। चलिए माननीय कोर्ट का आदेश दिखाता हूं।
दोस्तों ये माननीय लखनऊ AFT का ये आदेश है और ये 5 जनवरी 2024 का आदेश है, जैसे आप देख पा रहे हैं। और ये आदेश जो जुड़ा हुआ है दोस्तों MACP के केस से जुड़ा हुआ है। आगे मैं दिखाता हूं MACP के केस में कैसे पेंशनर ने जो है जब प्रमोशन कैडर के लिए अनविलिंग कर दिया था तो उनको MACP 3 नहीं दिया गया। MACP 1 उनको मिल चुका था लेकिन MACP 3 नहीं दिया गया। उसके बाद पेंशनर ने गुहार लगाया लेकिन नहीं मिला तो वो कोर्ट में चले गए। ये देखिए यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है कि MACP जो है उनको नहीं मिला क्योंकि उन्होंने अनविलिंगनेस दिया था। ये देखिए कोर्स के लिए, कैडर के लिए उन्होंने अनविलिंगनेस दिया था, जिस वजह से उनको MACP नहीं दिया गया। आगे माननीय कोर्ट ने जो जजमेंट सुनाया, जो जजमेंट का लाइन है उसमें आपको दिखाता हूं। As a result of foregoing discussion, the original application is allowed since the respondents have already granted benefit of first MACP, that is Naik, to the applicant in due course and applicant was promoted to the rank of Havildar on 4 October 2012. The respondents are directed to grant benefit of third MACP of Naib Subedar grade due to him on 4 October 2020. The respondents are further directed to issue a fresh corrigendum ppo. देखिए PPO granting benefit of third MACP of Naib Subedar grade web 4 October 2020 and grant pension of third MACP, यानी कि नायब सूबेदार के हिसाब से पेंशन भी दिया जाए और जो है आप प्रमोशन कैडर में अनविलिंग की वजह से इनको MACP से वंचित नहीं कर सकते, ऐसा माननीय कोर्ट का आदेश आया दोस्तों, जो कि जनवरी 2024 का आदेश है।
अगर आप में से कोई व्यूअर ऐसा है जो कोर्स में या कैडर में अनविलिंग होने की वजह से आपको MACP नहीं मिला है, तो आपको जरूर ही ये कोर्ट के ऑर्डर वगैरह लगा करके अपना केस प्रोसेस करना चाहिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इन्हीं जानकारियों के साथ आया था। आगे और कोई जानकारी दायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेकर मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।